Hello everyone, my name is Sobia Fatima, M B B S second professional student from Nalanda Medical College. और आज मैंने ये वीडियो स्पेशली neet twenty twenty के counselling के Procedure के बारे में बताया है, तो इसलिए आप ये वीडियो एंड तक देखिएगा। I hope कि आपकी जितनी भी क्वेरीज हैं और थोड़ी से थोड़ी भी प्रॉब्लम है counselling से रिलेटेड, वो मैं पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। मैं स्टार्ट कर रही हूँ ऑल इंडिया के counselling की Procedure और उसमें क्या क्या चीज़ ध्यान में रखना है उससे। उसके बाद मैं स्टेट counselling के बारे में आपको बताऊँगी। सबसे स्टार्टिंग में एम सी आई कंडक्ट कराता है online counselling to fill the fifteen percent all India quota seats. वो उसके बाद सेकंड counselling होता है, फिर एक मॉपअप राउंड होता है। उसके लिए सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होता है एम सी सी के ऑफिशियल साइट में जाकर। न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके उसमें जितने भी आपके बेसिक डिटेल्स आपसे मांगे गए हैं वो सब आप फिल कर दीजिए। फिर आपको एक न्यू रोल नंबर और पासवर्ड मिलेगा जिससे आप दोबारा लॉगिन कर सकते हैं उसी साइट पर। फिर आपको सारा डिटेल्स एक जगह दिखेगा, तो आप कंफर्म रजिस्ट्रेशन में जाकर उसको सेव कर लीजिएगा। तब आपको एक रजिस्ट्रेशन स्लिप दिखेगा जिसको आपको सेव कर लेना है। अब आई पेमेंट वाली बात। रजिस्ट्रेशन फीस आपको रिफंडेबल और नॉन रिफंडेबल पे करनी होती है, जो आप online credit card, debit card या नेट बैंकिंग किसी से भी पे कर सकते हैं। Non refundable fees one thousand होती है जनरल कैटेगरी के लिए एंड बाकी सारी कैटेगरी के लिए फाइव हंड्रेड होती है। और जो रिफंडेबल फीस होती है वो दस हज़ार होती है जनरल कैटेगरी के लिए और बाकी के लिए फाइव थाउजेंड होती है। पेमेंट के बाद आपको कॉलेज फिल करने का ऑप्शन आएगा, तो आपका जितना neet स्कोर हुआ है उसी के हिसाब से अपना कॉलेज प्रेफरेंस आप फिल कर सकते हैं। तो जो ए I Q होता है ऑल इंडिया कोटा counselling, उसमें आप जितना मन चाहे उतना कॉलेज का फिल कर सकते हैं, मतलब जितना भी आपको जो कॉलेज सही लगे सारे चॉइसेस में डाल सकते हैं। और उसके हिस, उसके बाद अपने हिसाब से आप प्रेफरेंसेस चूज़ कर सकते हैं कि कौन से कॉलेज को आपको कितने प्रेफरेंस पर रखना है। वो जब कंप्लीट हो जाए तो आप लॉक चॉइसेस पर क्लिक करिएगा और उसके बाद एक बार आपका चॉइसेस लॉक हो गया तो आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते। हर राउंड ऑफ counselling के बाद एम सी सी जो होता है वो रिजल्ट का, सीट अलॉटेड रिजल्ट का एक लिस्ट जारी करता है, जिसमें कि आपको देखना है कि आपका नाम है कि नहीं। अगर है तो फिर आपका सीट अलॉटमेंट लेटर इशू होता है। तो सीट अलॉटमेंट लेटर और जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं उसको लेकर आपको एक पर्टिकुलर टाइम जो दिया रहेगा उसमें उस कॉलेज रिपोर्ट करना है। अगर आप रिपोर्ट नहीं करेंगे तो आपको आपकी सीट नहीं मिलेगी। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है वो ये कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं ऑल इंडिया कोटा counselling में जो आपको कॉलेज मिला है उसके लिए। तो सबसे पहले आपको neet twenty twenty का रैंक लेटर रिजल्ट जो आपका आए, आएगा वो लेके जाना है। क्लास टेंथ की सर्टिफिकेट और मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट और marksheet, eight passport size photographs, और ध्यान रखिएगा कि वही फ़ोटो हो जो आप एप्लीकेशन फॉर्म में दिए थे। उसके अलावा आपको neet का सीट अलॉटमेंट लेटर भी लेके जाना है। उसके बाद आपको कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है और कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है अगर एप्लीकेबल है तो। जितनी भी डीम्ड सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है सब ये ऑनलाइन counselling में पार्ट लेती है। उसके अलावा E S I C, B H U, A M U, A F M C, इन सारे colleges की सीट्स भी इसी counselling में फिल्ड होती हैं।
इसी की सीट्स भी इसी counselling में फिल होती हैं। और अगर दोनों counselling के बाद भी सीट बच जाती हैं तो फिर वो मॉपअप राउंड में चली जाती हैं। और अगर कोई स्टूडेंट कोई भी student online all India counselling के लिए अगर भरा है तो वो स्टेट counselling के लिए भी भर सकता है साथ साथ। पचासी परसेंट जो सीट्स होती हैं वो स्टेट counselling के लिए रखी जाती हैं for the respective students of that state. तो अब मैं आपको बताऊंगी कि स्टेट counselling में कैसे रजिस्टर करना है, उसके बाद का क्या क्या प्रोसेस है। तो जैसे कि हर स्टेट का अलग अलग ऑफिशियल साइट होता है, फॉर एग्जांपल बिहार का B C E C E B, तो उस पर्टिकुलर अपने स्टेट के ऑफिशियल साइट पर जाना होता है रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद एक वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके बाद एक एक्टिवेशन कोड आएगा आपके वही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में। फिर उस एक्टिवेशन कोड का यूज़ करके आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, जिसके बाद आप आगे के जितने भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है वो कर सकते हैं। आपका जो ईमेल आईडी होगा वही आपका यूज़र आईडी भी होगा। स्टेप टू वाले सेक्शन में आपको जितने भी आपके पर्सनल डिटेल्स पूछे जाएंगे वो सब भर देना है और हर स्टेप के बाद आपको वो पेज सेव कर लेनी है एज अ ड्राफ्ट। फिर स्टेप थ्री में आपको स्कैन करके फोटोग्राफ अपलोड करनी है। जैसे एक में आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ डालना है, लेकिन याद रहे कि उस फोटोग्राफ में आप एक प्लेकार्ड लिए हो जिसमें आपका नाम और किस डेट पर वो आपका फ़ोटो क्लिक हुआ है वो रहना चाहिए, उसको स्कैन करके डालना है। दूसरी है दूसरी चीज़ है कि आपको अपना सिग्नेचर स्कैन करके डालना है, वो सिग्नेचर कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए, रनिंग राइटिंग में होना चाहिए। स्टेप फोर में आपको अपने एकेडमिक डिटेल्स देने हैं, टेंथ और ट्वेल्थ का बेसिक जो डिटेल्स मांगा जाएगा वो आप फिल कर दीजिएगा। स्टेप फाइव में आपको देख प्रीव्यू किया जाएगा पूरा एप्लीकेशन, जिसमें आपको देखना है कि आपने जितना भी जो भी फिल किया उसमें कहीं भी इतनी सी भी गलती तो नहीं है, पूरा चेक कर ही के आप नेक्स्ट स्टेप में जाइएगा। और नेक्स्ट स्टेप में आपको counselling की फ़ीस पे करनी होती है और ये जो फीस होती है ये पूरी तरह से नॉन रिफंडेबल होती है। इसमें अनरिजर्व्ड ई बी सी और बी सी की ट्वेल्व हंड्रेड फीस होती है और एस सी एस टी की सिक्स हंड्रेड फीस होती है। जो सबसे लास्ट स्टेप होता है उसमें आपको सेव कर लेना होता है और प्रिंट कर लेना होता है application form for future use. अब जो next and the most important जो आपका आएगा स्टेप वो होता है आपका choice filling. तो choice filling बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपको अपने रजिस्टर्ड जो यूज़र आईडी है उससे लॉगिन करना होगा और आपको अपना choice filling करना होगा। तो choice filling में आप उसी हिसाब से colleges डालिए अपने स्टेट के, जो आपके हिसाब से सबसे अच्छे कॉलेज हैं उस हिसाब से अपना प्रेफरेंसेस दीजिए। कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि मैम अगर मेरा कम मार्क्स आ रहा है अभी से ही तो क्या मैं अपने कॉलेज प्रेफरेंसेस में शुरू में ही पीछे प्रेफरेंस वाला कॉलेज भर दूं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको अपना जो प्रेफरेंस हो कॉलेज का वो हमेशा अच्छे से ही रखना है। जैसे अगर बिहार का ही हम भर रहे हैं तो उसमें सबसे पहले पी एम सी एच ही रखेंगे, उसके बाद ही कोई कॉलेज रखेंगे। आपको अगर लग रहा है कि आपको नहीं भी मिलने वाला है वो कॉलेज, फिर भी आप जब प्रेफरेंस रखिए तो आप पता कर लीजिए कौन सा कॉलेज ज़्यादा अच्छा है हर तरह से, और उसी हिसाब से प्रेफरेंस रखिए। ये मत सोचिए कि आपका कम मार्क्स है तो आपको पीछे वाले colleges को पहले रखना है। तो choice filling बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने ज़रा सा भी आगे पीछे किया तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको जो कॉलेज आपके मार्क्स पर मिल रहा था वो नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके आपने उसके नीचे वाला कॉलेज को ऊपर प्रेफरेंस में डाला। तो प्रेफरेंस चूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से आप कुछ करिएगा प्रोसेस। और जब आपने वो प्रोसीजर कर दिया तो अब आपको पता चला होगा कि पिछले साल से स्टेट की counselling भी जो होती है अब ऑनलाइन होने लगी है, इसलिए कोई टेंशन नहीं है। उसके कुछ दिन बाद वो बी सी ई सी की साइट पूरा लिस्ट निकालेगी, जो भी आपकी स्टेट की ऑफिशियल साइट होगी। कुछ टाइम बाद आपको एक डेट बताया जाएगा, उसमें पूरा लिस्ट निकालेगी कि कौन कौन से कैंडिडेट को कौन कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ एज पर their preferences. उसमें आपको देखना है कि आपका आपका नाम है या नहीं। तो अगर आपका नाम है तो फिर आपको एक पर्टिकुलर डेट पर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक पर्टिकुलर जगह जाना होगा अपने स्टेट में, जो आपको बताया जाएगा। तो आपको अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है वो आपको मैं बता दूं। आपको neet twenty twenty का एडमिट कार्ड लेकर जाना है, neet twenty twenty का रिजल्ट लेकर जाना है, क्लास टेंथ का एडमिट कार्ड, पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट लेकर जानी है, क्लास ट्वेल्थ की एडमिट कार्ड, पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट लेकर जानी है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट लेकर जाना है, कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है अगर एप्लीकेबल है तो। उसके अलावा six copies of the passport size photograph लेकर जानी है, वही जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में दी थी। आपके स्टेट का जो एप्लीकेशन फॉर्म है neet का वो लेकर जाना है, आधार कार्ड लेकर जाना है, उसके अलावा डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लेकर जाना है अगर एप्लीकेबल है तो। होपफुली बताया गया है कि जैसे बारह अक्टूबर को हमारा neet का रिजल्ट आ जाएगा तो उसके कुछ ही टाइम बाद स्टेट counselling भी की प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपने counselling Procedure का सारा का सारा प्रोसेस फिल किया, उसके बाद आपका नेम लिस्ट में आ गया, तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सेंटर जाना होगा। आपने जितने भी मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए उसको लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सेंटर जाना होगा। वहाँ पर जब आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएगा फिर आपको फर्स्ट counselling में जो कॉलेज मिला है वहाँ रिपोर्ट करना होगा एडमिशन के लिए। वहाँ पर जाकर आप अपना डॉक्यूमेंट सारा जमा कर देंगे और वहाँ पर एडमिशन लेकर आ जाएंगे। तो अगर आपको सेकंड counselling में जाना है तो जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सेंटर जाएंगे वहीं पर आपको आ, मतलब पूछा जाता है कि आपको अपग्रेड करवाना है या नहीं, वहाँ पर आपको टिक करना होता है। अगर आपको सेकंड counselling में जाना है तो उसी टाइम आप टिक कर देंगे। उस टाइम भी आपसे फिर प्रेफरेंसेस पूछा जाता है कि सेकंड counselling में आपको प्रेफरेंस वाइज कौन कौन से कॉलेज में जाना है, तो आप वो भरिए। फिर कुछ टाइम बाद सेकंड counselling का भी लिस्ट ऑफिशियल साइट पर निकलेगा, उसमें आपको देखना है कि आपका नाम है कि नहीं और आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। तो जब आप सेकंड counselling वाला भी प्रेफरेंसेस भरेंगे तो आप ये देखिए कि आपको जो फर्स्ट counselling में कॉलेज मिला है उसके ऊपर के जितने colleges सब आप लिख दीजिए। तो फिर अगर आपको सेकेंड counselling में कोई अपग्रेड हुआ कॉलेज को या दूसरा कॉलेज मिला तो उसका अलग प्रोसीजर है। लेकिन अगर आपको कोई कॉलेज नहीं मिला सेकंड counselling में या फिर सेम कॉलेज ही रह गया तो आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। आपने फर्स्ट counselling में उस कॉलेज में ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फर्स्ट counselling वाला ही कॉलेज आपका रह जाएगा, टेंशन फ्री रहिए।
लेकिन अगर आपको सेकंड counselling वाली लिस्ट में दूसरा कॉलेज मिला तो फिर आपको वापस से उसी सेंटर जाना होगा। वहाँ पर सेंटर में जाइएगा तो फर्स्ट counselling वाला जो आपका कॉलेज है वहाँ के कोई रिप्रेजेंटेटिव आए रहेंगे आपके सारे सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जो आपको उस जो आपने उस कॉलेज में जमा किए थे, वहाँ से आप वो डॉक्यूमेंट कलेक्ट करेंगे और आपको जो सेकंड counselling में कॉलेज मिला है वहाँ जाकर वही उसी सेंटर में वहाँ के भी रिप्रेजेंटेटिव आए रहेंगे, वहाँ जाकर उनको वो सारे डॉक्यूमेंट्स दे देने हैं। वहाँ पर आपको सेकंड counselling में जो कॉलेज मिला उसका अलॉटमेंट लेटर फिर मिलेगा। उसके बाद आपको एक पर्टिकुलर डेट दे दिया जाएगा कि इतने डेट पर आप सेकंड counselling वाला जो आपको नेक्स्ट आपका फाइनल कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर जाना है इतने डेट में और आपको रिपोर्ट करके एडमिशन लेना है, तो आप वहाँ जाकर एडमिशन ले लेंगे। एडमिशन फ़ीस जो होती है वो कुछ आपको पे करनी होगी और कुछ जो आपको फर्स्ट counselling में कॉलेज मिला था उसमें आपने जो फीस एडमिशन की पे की थी वही ट्रांसफ़र हो जाती है आपके दूसरे कॉलेज में, तो उसको उसका आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और आप जब सेंटर पे जाएंगे, जब आपको पिछला वाला कॉलेज सारा डॉक्यूमेंट्स दे रहा होगा उसी टाइम आपकी टी सी भी हो जाती है, तो उसका उतना प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अब सब कुछ ऑनलाइन ही होने लगा है, तो उतनी दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, अगर आपको सेकंड counselling में भी कॉलेज नहीं मिला, अगर आपके लिस्ट में आपका नाम नहीं आया, तो फिर आप मॉपअप राउंड में जा सकते हैं, जिसमें हो सकता है कि आपका नाम आ जाए। मॉपअप राउंड थोड़ा देर में होता है, जब देख जाता है कि फर्स्ट और सेकंड counselling के बाद भी कुछ सीट्स बची हैं तो मॉपअप राउंड होता है, उसका भी लिस्ट ऑनलाइन ही आएगा, आप चेक करिए कि आपका नाम है या नहीं, और बाकी का प्रोसीजर तो सेम है ही। तो ये ओवरऑल आपका counselling का पूरा प्रोसीजर था। अब आपको टू थाउजेंड नाइनटीन में यानी कि लास्ट ईयर में स्टेट counselling में कैसे कैसे Cut off गए थे वो मैं बता देती हूँ। बिहार के स्टेट counselling के लिए जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ सतहत्तर मार्क्स जो था वो Cut off मार्क्स था लास्ट फाइनल। एस सी के लिए चार सौ चौदह, एस टी के लिए चार सौ उनचास, ओ बी सी के लिए पाँच सौ पचहत्तर, ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ छिहत्तर। तो इस साल उसी के आसपास होंगे या उससे थोड़ा आगे पीछे हो सकते हैं, वो इम्पोर्ट बेसिकली वो आपको ट्वेल्थ अक्टूबर यानी रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा। तो अभी तक के लिए आपको मैंने जितनी भी counselling की प्रोसीजर बताई है वो आप अपने दिमाग में रखिएगा, और इसके अलावा अगर कोई भी और डाउट हो, कोई भी और हल्का से हल्का क्वेश्चन हो तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you and all the best.